एडेल और उसके बेटे ने घायल आदमी को हेल्प की पर बाद में इने पता चलता है कि वो जेल से भाग कर आया हुआ था उसके बारे में और भी जानने के बाद ये डर चुके था पर इनके नसीब में कुछ और ही था हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको लेबर रड़े ये 2013 के एक रोमेंटिक ड्रामा हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ ये एक बहुत ही अमेजिंग सी मुवी है और इसके इंडी में बहुत अच्छी है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना इस तरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार होती है और मुवी की स्टोरी हमें हैंडी बता रहा है हैंडी एडल का बेटा होता है हैंडी के फादर उसे और उसकी मदर को छोड़कर चले गए थे तो दोनों अकेली रहते हैं मदर हमेशा हर एक चीज़ को लेकर बहुत ही जादा स्ट्रगल करती है हैंड ail के वादर ने और एक शादी कर ली थी और उन्हें एक बेटी भी थी सेटर्डडे संडे पर जो है अज करते हैं उसने एक दिनों से कि एक आत्मी को डांस करना आना चाहिए तो उसे वह सिखा देती ये लोगों से जाकर बात करने के लिए एडल डरती है तो हमेशा हेंडरी को अपने साथ लेकर जाती है आज एसे एक सूपर शॉप में हेंडरी के लिए पैंट्स लेने के लिए वो आये हुए थे हेंडरी के पास अचानक से फ्रैंक को छोट लगी थी तो हेंडरी से कहता है क्या तुम मेरी हेल्प कर सकते हो हेंडरी ने कहा कि मैं मेरी मदर के साथ आयो मैं आपकी हेल्प नहीं कर सकता फ्रैंग ने एडल को देखा और हो गहता है तुम्हारी मदर मुझे हेल्प कर सकती है उसे कही पर जाना था तो राइड मांगता है इसके बाद यह दोनों एडल के पास गये एडल फ्रैंग को देखकर गयती है कि हम आपको लिफ्ट नहीं दे सकते हैं फ्रैंग हेन्रे की गले पर हाथ लगाता है इंडारेक्टली उसे धमकी दे रहा था कि उसे उसे लेकर जाना ही पड़ेगा एडल भी फिर इस बात को मान जाती है फ्रैंग ने फिर गाड़ी में आकर कहा कि मुझे तुम्हारे घर लेकर चलो मुझे थोड़ा टाइम तुम्हारे पास रहने तो एडल पुछती कि क्या तुम हमें हर्ट करोगे फ्रैंग कहता है मैंने जान बुछकर मेरे लाइफ में किसी को भी हर्ट नहीं किया वो प्रॉमिस करता है कि घर में उसे हेल्प करेगा एडल ने कहा कि घर पर हमेशा लोग आते र पाऊगे फ्रैंक कहता है कि मैं अभी अभी तो जेल से बाहर आया हूँ फिर से क्राइम करकर में अंदर नहीं जाना चाहता इसके बाद न्यूस पर भी फ्रैंक भाग चुका है यह आ रहा था फ्रैंक कहता है कि अब पुलिस हर जगावर मुझे ढूनने लग जाएंगे तुम पर कोई भी शक भी नहीं करेगा एडल भी इस बात के लिए मान जाती है उसने हेंडरी को फ्री रखा था इसके बाद वो कुक करने लग जाता है वो एक बहुत अच्छा गुक था और उसने बहुत यची सी डीज बनाई एडल के हाथ बंदे हुए थे तो अपने हाथ प्राटों से उसे खिलाता है हेंडरी को एडल की एक बात याद आती है एडल हेंडरी को एक दिन समझा रही थी कि जैसे आदमी बड़ा होता है तो वो किसी ना किसी को तुपाना चाहता है उसे लगता है कि उसकी लाइफ में कोई अपना हो ये एक बहुत ही नैचरल चीज ह हेंडरी हमेशा वंडर करता है उसकी मदर की लाइफ में कोई भी आदमी नहीं अब फ्रैंक यहाँ पर है तो क्या वो आदमी फ्रैंक हो सकता है फ्रैंक ने एडल से पुछा कि ट्रेन कब से स्टार्ट होती है एडल के थी कि सुबा ट्रेन स्टार्ट हो जाए कि फ्रैंक का उनी ट्रेन में से भाग जाने का प्लान था हेंडरी रात में एडल को देखने के लिए आया तो अपने बेट से बंदी हुई थी फ्रैंक नीचे सो रहा था हेंडरी सुवा फ्रैंक से बुच्छता है तुम इस तरीके से भाग कर कैसे आके कि तुमें कोई गार्ड विगरा देखनी रहा था फ्रैंक के था कि गार्ड को स्मोक करने के लिए जाना था तो मैंने कहा इस जैसे तुम चले जाओके वैसे मैं इस खिड़के से कूट कर भाग जाओंगा गार्ड को यह मजाग लगा था और वो सचोश में चला क्या अगर आप मजाग में इस तरीके से लोगों से सच बोल जाते हो तो उस बात को सिरेसली लेते हैं नहीं फ्रैंक ने एडल को फ्री कर दिया था वो पुछती है कि आज तुम मुझे क्यों नहीं बान रहे फ्रैंक केता है कि आप नीड नहीं है अगर पुलिस ने तुम से पुछा क्या मैंने तुमें बान कर रखा था तो तुम सच बोलोगी कि मैंने अक्चॉल में तुमें बान कर रखा था फ्रैंक को ट्रेन की कोई भी आवाज नहीं आ रही थी तो एडल कहती है कि लेबर डे का विकेंड है तो इस वज़े से कोई भी ट्रेन नहीं आएगी अब दो दिन दिन के लिए वो फसे हुए थे फ्रांग उन पर कोई भी बोज नहीं बनना चाता था तो इसी वज़े से घर में सब काम करने लग जाता है उसने स्टेवस को रिपेर कर दिया गाड़ी भी खराब थी तो गाड़ी को ओइल भी चेंज कर देता है एडल को एगाद में जादा प्राइज में लकडिया बेच रहा था तो फ्रांग ने उसे वान किया पूरे घर के भी वो साफ सफाई करता है हैंडरी को बेजबॉल खेलना भी उसने सिखाया अचानक से उनका नेवर आ जाता है फ्रांग ने एडल को पगड़ लिया और हैंडरी को डोर ओपन करने के लिए का हो कहता है कि इस नेवर को जल्दी से घर वेज़ दो उसे शक नहीं होना चाहिए मैरे बास कुछ एक्स्टाइपल्स थे पीछ थे तो इसलिए मैं तुमारी मदर को देने के लिए आया हुआ था हैंडरी कहता है कि वो बात ले रही है नेवर कहते हैं अभी अभी जेल से एक कईदी छुटा हुआ है तुम्हें इस तरीके से डोर नहीं खोलना चाहिए मैं इसी बारे में तुम्हारी मदर को वान करने के लिए आया हुआ था जराबना ख्यार रखना हेंड्री उसे यकिन दिलाता है कि इस बात को समझ सकता है नेवर के जाने के बात एडल फ्रैंक पर गुसा आओगे वो कहती है मेरे बेटे को इस तरीके से तुम कभी भी यूज मत करना इस तरीके से किसी से जुट बोलना ये बात में उसे नहीं सिखा सकती है फ्रैंक भी इस बात कर रिस्पेक करता है फ्रैंक ने कहा कि नेवर ने तो बहुत सारे एपल्स दी है ये विकेंड पर तुम लोग कभी भी खा नहीं पाऊगे उसे एक आइड़ा आया और इस एपल का पाय बनाता है ये पाय बनाते वक्त वो हेंड़ी और एड़ल को रेसी भी सिखा रहा था एक फैमिली की तरह सारे मिलकर ये पाय बनाते है फाइनल लेयर लगाते वक्त एड़ल के हाथ थर-थरा रहे थे तो फ्रैंक उसे confidence देता है ये दोनों एक दूसरे के करीब आने लग गए थे ये बात हेन्रे ने नोटिस की रात में यहाँ से एक पुलीस गुजरा वो फ्रैंक को ये ढून रहा था फ्रैंक एड़ल से कहता है कि पुलीस अभी-भी यहाँ से गुजरे इसका मतलब है पाच्छे घंडे हों मुझे यहाँ पर नहीं ढून देंगे उसे भागने के लिए बहुत ही अच्छा चांस था एड़ल कहती कि अब मच जाओ सुबा चले जाना एड़ल नहीं चाती थी कि फ्रैंक अब यहाँ से चला जाए उसे गए थी कि एक दो दिन में चले जाना तब तक तुमारी वून भी हील हो जाएगी हैंडे भी उसे यही रहने के लिए बोल रहा था अगली सुबा फ्रैंक ने फिर से एड़ल के घर में बहुत सारे काम किये उसे हर एक जीज में हेल्प करता था गाड़ी का टायर कैसे बदलते हैं ये भी चीज उसने हैंडे को सिखाए गहता है जब तुमारे साथ कोई लड़की होगी तब उस वक्त ये चीज तुम नहीं सीख सकते हैं इमर्जनसी पर ये काम करना तुमें आना चाहिए फ्रैंक को डांस करना आता नहीं था तो एडल ने उसे भी डांस करना सिखाया एक दिन हेंडे ग्रोसरी शॉपिंग के लिए गया हुआ था वहाबर जब वो सोड़ा बाई कर रहा था तो एलेना और नाम की लड़की उसे बात करती है कहती ही कि अलोमिनियूम की टीन में अगर तुम कुछ भी पीते हो तो इससे तुम्हारी मेमिरी खराब होती है वो इस टाउन से नहीं थी तो हेंडे से बुछते कि क्या इस टाउन में कुछ इंटरस्टिंग करने जैसा है हेंडे ने कहा कि तुम यहाँ पर बॉलिंग कर सकती हो इसके बाद उस सब सामन लेकर काउंटर बढ़ गया और उसके पास एक रेजर भी था वोनर बुछता है कि तुम्हारी मदर के लिए रेजर सही नहीं है हेंडे कहता है कि रेजर मेरे लिए है उनर ने भी इस बात के बारे में जादा सोचाने और उसे केरफुल रहने एक लिए का वो जब घर आ रहा था तो पुलीस हर जगा पर फ्रैंक की फोटो लगा रहे थे उसे कहे थे कि केरफुल रहना अगर तुम्हें कुछ दीखे तो हमें रिपोर्ट करना घर आने के बाद अचानक से हेंडरी की नेवर घर में घुश कर आई थी फ्रैंक डर कर वही पर छुप जाता है नेवर एडल को ढून रही थी तो एडल आगे आके नेवर ने कहा कि मुझे ज़रा अरजन काम है मुझे ज़रा बाहर जाना पड़ेगा तो क्या मेरे बेटे का तुम खैल रख सकती हो उसका बेटा पैरलाइस था और ज़्यादा कुछ भी बोल नहीं सकता था इस तरीके से फ्रैंक के घर में होते हुए एडल कोई भी रिस्पॉनसिबिलिटी ले नहीं सकती पर नेवर ने उसे बहुत ही ज़्यादा फोर्स किया तो इस वज़े से एडल को उसके बेटे का खैल रखने के लिए मानना पड़ता है नेवर के जाने के बाद नेवर के बेटे बैरी को फ्रैंक ने देखा बैरी कुछ भी ज़्यादा बोले गा नहीं तो इस वज़े से फ्रैंक के लिए प्रॉलम नहीं है उसे भी घर की सारी चीजों में शामिल कर लेते है बाहर जाकर बेजबॉल की प्रैक्टिस कर रहे थे तो बैरी भी उनके साथ खेलता है फ्रैंक ने हैंड्री को बेटिंग सिखाई उसके बाद एडल को भी हो सिखाता है इनका आज का दे यह बहुत ही ब्यूटिफुल सा स्पेंड हुआ था रात में जब सब मिलकर टिवी देख रहे थे तो न्यूस पर फ्रैंक की न्यूस आई ये न्यूस जब बैरी देखता है तो इस न्यूस से और डिस्टब हो गया जब उसकी मदर उसे लेने के लिए आई तो फ्रैंक छुप जाता है पर बैरी फ्रैंक का नाम ले रहा था उसे इसे बोलनी बाता तो इस वज़े से उसकी मदर को कुछ अलगी लगा उसे जोर से चाटा मारती है और उसका मूब बन कर देती है रात में एडल और फ्रैंक के दोनों मिलकर प्लान बना रहे थे अब इन्य लगता है कि इन दोनों को साथ में भाग जाना चाहिए फ्रैंक पुछता है कि हैंडरी का क्या होगा एडल ने का कि हैंडरी के फादर कभी उसे मेरे साथ जाने नहीं देंगे एडल का प्लान बना कि हैंडरी के फादर को बताएगी नहीं और वेसी उसे लेकर चली जाएगी यह बात हैंडरी को पता नहीं थी उसे लगता है इशायद एडल और फ्रैंक कि दोनों एक साथ ही भाग जाने वाले है उसे अपने फादर के पास अकेला छोड़ कर जाएंगे इस बात से उसे बहुत बुरा लगा फ्रैंक के उपर मर्डर का चार्ज था और इसी वज़े से वो जेल में था वैडल से कहता है कि मैंने किसी का भी मर्डर नहीं किया मुझ पर एक्सिडन्टी इलजाम लगा था एक्चल में फ्रैंक जब बहुत ही यंग था तो एक लड़की उसे पसन आई थी उसके साथ उसका अफेर हुआ और एक दिन उस लड़की ने उसे कहा कि मैं प्रेगनन्ट हो इसी वज़े से फ्रैंक ने उसके साथ शादी कर ली थी बाद में फ्रैंक को पता चला कि उसकी वाइफ का अफेर चल रहा है वो एक दिन उसे कनफरंट करता है कि क्या ये बेबी मेरा है तो उसके वाइफ कहती है तुमें एक बहुती बड़े फूल हो उसका बेटा नहीं था उसे मार रही थी तो फ्रैंक ने सिर्फ उसे पूश किया और इसी वज़े से सर पर चोट लगनी की वज़े से उसकी वाइफ की डेथ होके फ्रैंक ने उपर जा कर देखा तो उसकी वाइफ ने अपने बेटे को पाट टब में टाल कर उसका मर्डर कर दिया था इस सब की वज़े से पुलीस को लगा था ये Frank नहीं अपनी family को मार डाला ये सिर्फ एक accident था और इसमें Frank की कोई भी गलती नहीं थी एडल कहती कि ये बात तुम्हें सब लोग को समझानी चाहिए Frank ने कहा कि अब उस incident को बहुत जादा time हो चुका है कोई भी मुझ पर believe नहीं करेगा सुबा होने पर adult Henry को गहती है कि हम Canada जाने वाले है इसके बारे में और भी हमें information चाहिए तो library में जाकर कुछ books लेकर आओ यही books जब Henry ले रहा था तो उसे फिर से Eleanor दिखती है Henry ने उसे पुचा कि तुम यहाँ पर कैसे आई Eleanor कहती है कि मेरे father और mother का divorce हो चुका है वो पहले अपनी mother के साथ रहती थी पर mother का अब एक boyfriend है उसके साथ वो शादी करना चाहती थी तो इसी वज़े से Eleanor को उसके father के पास उसने भेज दिया है Henry कहता है कि मेरी mother का भी अभी-भी एक boyfriend बना है Eleanor कहती है कि boyfriend की वज़े से आदमी ज़रा पागल हो जाता है वो क्या decision लेते है यह उन्हें ही पता नहीं चलता Eleanor ने कहा कि तुम्हें अपनी mother से जाकर बात करनी चाहिए Henry को यह बात इतनी ज़्यादा सही नहीं लगती अब weekend आ चुका था तो Henry के फादर उसे लेकर जाते है फादर कहते है कि तुम्हें स्कूल के स्पोर्ट्स में आप ज़रा ध्यान देना चाहिए Henry कहते है कि मैं डांस करना चाहता हो फादर ने कहा कि अगर तुम डांस करोगे तुम्हें लोग ज़रा अलग समझेंगे यह सब चीज़े बताने के लिए घर पर कोई भी आदमी नहीं है तो इसी वज़े से मैं तुम्हें यह सब बता रहा हू Henry कहता है कि आपको किसने का भी घर पर कोई भी आदमी नहीं है फादर और भी इसके बार में जानना चाहते थे तो Henry कहता है कि आपको क्या फरक पड़ता है फादर ने कहा कि तुम मेरे बेटे हो तुम कहा हो कि इसके साथ हो इससे मुझे बहुत फरक पड़ता है घर पर आने के बाद हेंड़ी जड़ा अपसेट था एडल उसे पुछती है क्या हुआ है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है मैंने और फ्रैंक ने डिसेड किया है कि हम भाग कर कैनडा में चले जाएंगे हैंडरी रोने लग गया वो पुछता है क्या मैं तुम्हें फिर से कभी देख पाऊंगा अडल गयती कि तुम ऐसे क्यों बात कर रहे हो तुम मेरे साथ चलोगे वो फिर उसे गले लगा लेती है अब सब मिलकर सामान वेगरा पैक करने लग गया एक दिन हैंडरी एलेनोर से मिलने के लिए आया एलेनोर हैंडरी को फ्रैंक के बारे में बुछती है तो हैंडरी ने कहा क्यों अच्छा है हम सब मिलकर कैनेडा जा रहे है एलेनोर बहुत ही स्मार्ट थी वो गहती है कि अब स्कूल स्टार्ट होने वाली है और तुम सब लोग भाग रहे हो क्या प्रीजन से जो कईदी भागा हुआ था क्या वही तुमारी मदर का बॉर्फरेंड है हैंडरी हा कहता है एलेनॉर ने हैंडरी से कहा कि तो बोनी अन्कलाइड की तरह हो क्या वो दोनों भी चोड थे और इसे ही भाग रहे थे पर पुलीस ने उन्हें मार डाला था एलेनॉर अकिली थी तो हैंडरी भी उसे छोड़ कर ना जाए इसी वज़े से उसे डराने की ओक कोशिश कर रही थी फ्रैंक को अपनी चोड से ज़्यादा दखलिफ होने लग गई थी एलल कहती कि मैं फार्मसी से जाकर कुछ मेडिसिन लेकर आती हूँ फ्रैंक इसके लिए मना कर रहा था पर फिर भी एलल को इसकी जरूरत लगती है वो जाकर गाड़ी में बेटी है पर इसे स्टार्ट ही नहीं करवाती है एक चीज ते जो उसे खाय जा रही थी फ्रैंक ने आकर उसे पूछा क्या तुम मेरे साथ नहीं आना चाहती है एलल कहीती कि ऐसा कुछ भी नहीं है जब मैंने हैंडरी की डिलिवरी की उसके बाद और एक बच्चा होने के लिए हमने ट्राय किया था मैं प्रेगनन्ट हुए और मुझे मिस्कैरेज हो गया था इसके बाद उसने बहुत बार ट्राय किया था पर हर बार मिस्कैरेज हो जाता एडल इस बात की वज़े से बहुत ज़ादा तूट गई थी एक बार जब वो प्रेग्नन रही तो उसे बेटी हुई थी पर डिलेवरी के वक्त थी उसकी बेटी की डेथ हो गई थी इस सब की वज़े से हमेशा हो सैड रहने लग गई थी इसी वज़े से उसका हस्बन उसे छोड़ कर चला कया था उसने फ्रैंग से कहा कि मैं तुम्हें कोई भी फैमिली दे नहीं सकती फ्रैंग ने कहा कि अल्डेडी तुमने मुझे फैमिली दे दी है वो हैंडरी को ये अपना बेटा मानेगा एडल कोई बाद अच्छी लगी इसके बाद ये सब मिलकर घर की साफसवाई करते हैं और अगली दिन जाने वाले थे हैं सुबा जल्दी उठकर छुपके से अपने फादर की घर की लेटर बॉक्स में वो रख कर आता है जब वो घर पर वापस आ रहा था तो एक पुलिस ओफिसर ने उसे नोटिस किया वो कहता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हैं चलो मैं तुम्हें घर पर लिफ्ट दे देता हूं हैंडरी तो पहले इसके लिए मना करता है पर पुलिस ओफिसर मानते नहीं उन्होंने पूचा कितने सुबा तुम कर क्या रहे थे हैंडरी कहता है कि मैं मेरे फादर के घर पर कुछ छोड़ कर गया था तो इसी वज़े से लेने के लिए आया था पुलिस ओफिसर ने देखा कि एडल गाड़ी में सब कुछ सामान भर रही थी यह उसे ज़रा सस्पिशेस लगा आगर वो एडल से बात करता है वो कहता है कि क्या आप कही पर जा रही हो एडल ने खा कि कुछ दिनों के लिए हम ज़रा ट्रिप पर जा रहे है आज सब बच्चों की स्कूल स्टार्ट हो रही थी तो यह और भी ज़्यादा सस्पिशेस था पुलिस ओफिसर कहते है कि मैं आपकी ज़रा मदद कर देता हूँ कुछ बॉक्सेस रखने में उसने एडल को हेल्प की उसे ज़्यादा कुछ भी सस्पिशेस लगा नहीं जाते वग्द हो एडल का हेंडशेक ले रहा था पर एडल का हाथ थरते आ रहे थे तो हین्री उसका हेंडशेक करते है उपर से फ्रैंक छुपकर याज सब को चीज़ें देख रहा था पुलिस ओफिसर के जाने के बाद फ्रैंक है था है अब हमें जल से जल यहां से चले जाना चाहिए एडल और हैंडरी फिरे दोनों बैंक में आये बैंक से सारे बैसे विट्रॉल कर रहे थे यह बात जरा वहां कि इंप्लॉई को सिस्पीशस लगे तो अपने मैनेजर के पास की मैनेजर एडल से जहता है कि अगर आप इतनी जादा अमाउंट विट्रॉल कर रहे हो तो जनरली लोग चेक मिलेते हैं एडल कहती कि आज गल में जादा घर से बाहर निकलती नहीं तो इसी वज़े से सब बैसे निकाल रही थी फिर भी उसे suspicious लग रहा था तो हैंडरी हस्ते हस्ते कहता है कि हम दोनों Bonnie and Clyde की तरह इस country से illegally अलग country में जाकर रहने वाले है इसे वज़े से सारा account खाली कर रहा है मैनेजर ने इस पर हस दिया और सारे वैसे उसे दे देता है ये बात हैंडरी ने फ्रैंक से इसी की थी कि अगर आप इस तरीके से सच बोलोगे तो लोग आपको seriously लेंगे नहीं इसी के parallel में फ्रैंक जब घर पर था तो अचनक से एडल की neighbor घर में घुश कर आती है उसने फ्रैंक को देख लिया वो एडल के बारे में बुशती है तो फ्रैंक के अदाई को ज़रा बाहर गई है मैं घर की fixing करने का काम कर रहा हूँ neighbor को शक चला गया और वहाँ से ओचली जाती है एडल के वावस आने से पहले फ्रैंक को घर पर call भी आया था यह हैंडरी के फादर का था और वो वरीड थे एडल जब घर पर आये तो फ्रैंक कहता है कि हमें जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहिए लोगों को शक होने लग कि आया अचानक से पुलीस के साइरन की आवाज आने लग के यह रियलाइस करता है कि अब वो भाग नहीं सकते फ्रैंक ने फिर रसी लेकर एडल और हैंडरी दोनों को बान दिया फ्रैंक हैंडरी से कहता है कि तुम्हें बहुत यह अच्छे लड़के हो अगर किसी लड़की ने तुम्हें बैड फिल कराया तो लड़की तुम्हारा टाइम डिजर्व नहीं करती फ्रैंक एडल से यहता है कि मैंने तुम्हारे साथ जो टाइम स्पेंड किया इसके लिए मैं फिर से 18 साल जेल में जा सकता हो इसके बाद फ्रैंक ने सरेंडर कर दिया उसने एडल और हैंडरी के हाथ बांदे थे यहनी सब को लगे कि एडल उसमें involved नहीं थी उसे कोई भी प्रॉल्म ना आए फ्रैंक को अरेस्ट होकर फिर से सजा हो गई एडल ने प्रोस्टिकुटर से बात करकर फ्रैंक को जेल से बाहर निकालने की कोशिश की पर प्रोस्टिकुटर एडल से यता है कि अगर तुमने सब कुछ सच-चच बता दिया तो शायद तुम्हें प्रॉलम आ सकता है तुमारी हैंडरी की कस्टडी भी जा सकती है एडल हैंडरी को खोना नहीं जाती थी तो इस वज़े से और कुछ भी कर नहीं पाती वापस आके फ्रैंक को अल्डेरी ट्रांसपर हो चुका था इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर जाते है हैंडरी अब कॉलेज में जाने वाला था उसके एक गल्फिन बनी थी और फ्रैंक ने उसे जो भी चीज़ें सिखाई होए थी ये लाइफ में उसे हेल्फुल होती है एक दिन हैंडरी के फादर ने उसे बात की कहा कि तुमारी मदर बहुत ज़्यादा ब्यूटिफुल थी वो हमेशा प्यार में रहना चाहती थी जब हमारी लाइफ में प्रॉलम आया तो बहुत ही ज़्यादा सैड हो चुकी थी अगर कोई दूसरा आदमी होता तो उसे हेल्फ करता पर बहुत ज़्यादा टाइम गुजर चुका था और मैं एक नॉर्मल लाइफ चाहता था तो इसी वज़े से मैंने तुमारी मदर को छोड़ दिया मैंने तुमारे साथ ये जो सारे साल बिता है मैं सिर्फ तुमारे साथ बॉंडिंग करना चाहता था मैं तुमें खोना नहीं चाहता हैंडरी भी अपने फादर को माफ कर देता है उसने फादर से कहा कि लास समर में मेरी मदर के साथ बिताना चाहता हो वो पूरा समर एडल का ख्याल रखता है इसके बाद और भी साल गुजर गए हैंडी की शादी हो गई थी उसने अपने एक बेकरी डाली थी जो रेसीवी फ्रैंग ने उसे सिखाई थी यह उसकी बहुत ही फेमस बन गई थी एक मैगजिन में भी उसकी फोटो आई थी यह फोटो जेल में फ्रैंग देखता है और इसे उसने पहचान लिया उसने फिर हैंडी को एक लेटर लिखा वो कहता है कि उस पर वो बहुत ही ज़ादा प्राओड है अब वो जेल से निकलने वाला था अचाता था कि एडल के साथ हो जाकर है एक फैमिली की तरह रहे ये करने के लिए पहले उसने हैंडी की परमिशन ली हैंडी लिखता है कि मदर के एड्रेस चेंज नहीं हुआ है आप उन्हें लेटर लिख सकते हो हैंडी भी चाता था कि उसकी मदर खुश रहे इसे के साथ ये मुवी एंड हो जाती है एक बहुत ये अनेक्सपेक्टेड और अलगी सिच्वेशन की रोमेंटिक मुवी थी अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट शरू कर दीजेगा बहुत सारे मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानलों को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम विर से मिलेंगे और एक नमुए के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया